अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज 9 मई 2024 है और आज के हमारी प्रेजेंटेशन एक तो स्टॉक मार्केट के हवाले से और दो शेयर्स के हवाले से, जिसमें एक पहला PSO है, दूसरा AVN है। तो इन दोनों क्विकली कवर करेंगे और इसके बाद भी रिव्यू होगा कि इसमें हमें क्या करना चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। सबसे पहले स्टॉक मार्केट की बात करें तो स्टॉक मार्केट में आज इन एंड आउट रहा, ऊपर नीचे, और फिर एट the end positive थोड़े से पॉइंट से पॉजिटिव क्लोज हुई। तिहत्तर हज़ार का लेवल इसने आज टच नहीं किया, जो कि इंटरेस्टिंग बात भी है। काफ़ी सारे लोग की प्रेडिक्शन इस तरह तिहत्तर हज़ार का लेवल क्रॉस करे फिर इसके बाद आगे जाएंगे। मैं मेरे मेरा इस तरह के लेवल से बड़ा डिफरेंट व्यू है। मेरा व्यू है आप अच्छे स्टॉक को टारगेट करो, उसके हिसाब से मार्केट को डिटरमाइन करो। आपका स्टॉक अच्छा है, डजेंट मैटर कि मार्केट किस एंगल में जा रही है, आपके स्टॉक में आपको कॉन्फिडेंट है, गो फॉर it. बात की जाए वॉल्यूम की, वॉल्यूम के पिछले दिनों से कम रहा, तो डेफिनेटली एक्सपेक्टेशन थी कि दो दिन से मार्केट ऊपर जा रही है तो थोड़ा सा करेक्शन आनी चाहिए थी, नीचे आनी चाहिए, नहीं आया, जो कि ओबियसली आज आ जाएगा, आज नहीं तो कल डेफिनेटली। हम इसमें एक्सपेक्टेशन यही है कि थोड़ा सा करेक्शन ज़रूरी है मार्केट, अदरवाइज बहुत शार्प डिप आ जाएगा, जो कि अच्छी बात नहीं। स्टॉक की बात करें, सबसे पहले AVN की मैं बात करता हूँ। AVN, AVN मेरे, मेरा फेवरेट स्टॉक नहीं है, लेकिन AVN में मुझे लगता है शॉर्ट टर्म में बहुत अच्छा कमाया जा सकता है, इन एंड आउट करके, आ, एक वीक के गैप से, दो हफ्ते के गैप से अच्छा कमाया जा सकता है। लास्ट वीक इसने रिजल्ट अनाउंस किए थे, जिसमें इन्होंने रिजल्ट में कुछ दिया नहीं। जब कुछ दिया नहीं, लोगों की एक्सपेक्टेशन थी, थी कि ये देगा, जब कुछ दिया नहीं तो डेफिनेटली एक, एक शार्प, शार्प डिप तो नहीं, मतलब चार पाँच परसेंटेज का डिप आ गया। इसके मैंने वीडियो भी बनाई थी, मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसपे मैंने लास्ट वीक वीडियो बनाई थी कि जब इसके जैसे अनाउंस हुआ, जैसे ही अनाउंस हुआ इसके रिजल्ट्स, तो हमने देखा कि तकरीबन छः, छः, साढ़े छः परसेंट, सवा छः परसेंट डिप आ गया बॉटम पे। तो इस, इस पॉइंट में मैंने इंडिकेट किया था कि भाई अब बाइंग अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि शेयर अच्छा है और करंट मार्केट जिस एंगल में जा रही है ना, तो टेक्नोलॉजी सेक्टर को थोड़ा सा एज है, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि बाहर से इन्वेस्टमेंट लेके आए। जब इन्वेस्टमेंट लेने के आने के लिए कोई ऐसी कंपनी होनी चाहिए जिसमें बाहर वाले इन्वेस्टर करें। सबसे पहला टेक्नोलॉजी सेक्टर आता है हमारे पास, तो उस, उसके पॉइंट से मुझे लगा था कि ये पॉजिटिव रहेगा। आज अगर देखा जाए तो आज मेरे ख्याल में इसने साढ़े तीन परसेंट का टॉप मारा। मेरे ख्याल में ये मेरी वीडियो चार पाँच दिन पुरानी हफ्ते की शायद, और, और तब इसने इस तरह का टॉप मारा। मैं समझता हूँ कि अभी भी शायद थोड़ा ऊपर जाएगा, लेकिन I think हमें स्टॉक मार्केट में टारगेट सेट करके आपको प्रॉफिट टेकिंग करना is very important. खासतौर पर जब इतने हाई लेवल पे चल रही है ना मार्केट, तो लाजमी आप प्रॉफिट टेक करें और फिर नेक्स्ट शेयर पे मूव करें। मेरे, मेरे मुताबिक ये सत्तर लॉन्ग टर्म में सेवेंटी रुपीज़ का शेयर है, ये शायद इससे ज़्यादा भी हो, लेकिन मेरी रियलिस्टिक अगर असेस करूँ मार्केट अगर ईयर एंड तक मैं समझता हूँ सत्तर रुपये का होना चाहिए, क्योंकि मार्केट भी पॉजिटिव ही, मजीद पॉजिटिव है। सेवेंटी टू पे अभी है, लेकिन स्टिल पॉजिटिव ही क्लोज रहेगी। इसकी वजह ये बहुत सारा पैसा आ चुका है मुल्क में।
लोन के मत पे आया, इन्वेस्टमेंट की मत पे आया, लेकिन आया तो उसको ऐसे मार्केट चलेगी। तो सजेशन ये profit take and move to the next stock. Next हमारा स्टॉक है PSO Pakistan state oil steel company. इस पर भी मैंने तकरीबन कितने तीन एक हफ्ते पहले शायद पे वीडियो बनाई थी और उस पर मेरा व्यू ये था कि कंपनी बड़ी अच्छी है और मेरा व्यू था ये था कि कंपनी के डेप्ट ज़्यादा है, इन्वेस्टर को कुछ मिलता नहीं है, तो इस हिसाब से आ, ये एज ए इन्वेस्टमेंट पॉइंट से अट्रैक्टिव नहीं है। मैं इसकी वीडियो भी दिखा दूँ। जो मैंने वीडियो बनाई थी वो ये थी तकरीबन पाँच चार दिन पहले वीकेंड पे, तो उसमें मैंने जिक्र यही किया था कि कंपनी अच्छी है लेकिन इन्वेस्टर के लिए अट्रैक्टिव नहीं है, ना डिविडेंड देती है और ना ही बोनस देती है, तो उस हिसाब से अट्रैक्टिव नहीं है। और जो देती है वो बहुत थोड़ा सा देती है। और क्यों नहीं देती, इसकी वजह ये थी कि कंपनी के पास कैश नहीं होता, बहुत ज़्यादा रिसीवेबल और पेबल इसके पास दूसरी गवर्नमेंट बेस्ड कंपनी से है जो सर्कुलर डेट की वजह से पे ऑफ नहीं हो रहा। तो अब मेरी इस पर क्या व्यू है, इस पे मेरा अभी भी फिलहाल वही व्यू है कि कंपनी डिविडेंड के हवाले से इससे थोड़ा सा मायूस ही रहना कि नहीं देगी, कैपिटल गेन डेफिनेटली दे सकती है शॉर्ट टर्म में भी, और मेरे अभी भी यही स्ट्रॉन्ग व्यू है। आज इस पे एक न्यूज़ आई जिसमें उन्होंने लिखा कि pakistan stock exchange के सॉरी pso के चेयरमैन ने, मैनेजिंग डायरेक्टर ने, सीईओ एंड मैनेजर डायरेक्टर से, और उन्होंने बोला कि हम क्या कर रहे हैं, propose swapping debt for stake in public sector. इसका मतलब ये इसका मतलब ये कि जो कर्जा इनको रिसीव करना है दूसरी कंपनी से गवर्नमेंट बेस, वो उनको बोलेंगे आप कर्जा ना दो, आप वो कर लो, आ, हमें स्टॉक दे दो अपना, मतलब अपने शेयर्स में हिस्सा दे दो, तो वो करेंगे। लेकिन इस इस जो आर्टिकल है, ये जो चेयरमैन और सीईओ, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ, मैं इनकी स्टेटमेंट से मुझे लगता है कि ऑब्वियसली इन्होंने बहुत अच्छा सोचा as as a CEO और चेयरमैन, लेकिन ये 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 याद रखना pso की बोर्ड हर एक साल, हर दो साल या हर तीन साल जैसे ही गवर्नमेंट चेंज होती है ये चेंज हो जाती है, तो इस चीज़ को अपने माइंड में रखना। तो बहुत ज़्यादा हाईली गवर्नमेंट ड्रिवन है, अगर गवर्नमेंट इस तरह का स्टेप ले तो मेरे ख्याल में बहुत टाइम लगेगा, इमीडिएटली एक्शन कुछ भी नहीं होगा, मार्क माय वर्ड्स, इमीडिएटली कुछ नहीं होगा। हो सकता है मूविंग फॉरवर्ड फ्यूचर में हो जाए, लेकिन बहुत टाइम लगेगा इसमें। एक ये चीज़। दूसरी चीज़ ये कि कंपनी का अब क्या पोटेंशियल है। अगर मिसाल के तौर पे लेट्स से इस पे इम्प्लीमेंट हो जाता है, एक नहीं दो महीने तीन महीने में इम्प्लीमेंट हो जाता है, दूसरी कंपनी स्टेक दे देती है, तो होगा ये pso का रिसीवेबल खत्म होके pso के पास इन्वेस्टमेंट आ जाएगी और उन कंपनियों से डिविडेंड की शक्ल में कुछ ना कुछ इन होगा। तो ये वो बहुत अच्छा पॉजिटिव स्टेप है, मैं समझता हूँ बहुत ऐसा ही करना चाहिए, अगर हो सका तो बहुत गुड है कंपनी के लिए। बाकी लॉन्ग टर्म की बात करें, मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि हमें इसको ना अपने पोर्टफोलियो में थोड़ा बहुत लाजमी रखना चाहिए, लाजमी रखना चाहिए कि बहुत सारे पोटेंशियल्स हैं इस, इस शेयर के हवाले से। एक तो इसका सर्कुलर डेट की पेमेंट का की चांसेस हैं, तो जैसे पे होगा होगा तो लाजमी इसमें एक बड़ा स्पाइक आएगा। दूसरा ये चेयरमैन इस तरह की बातें कर रहा है कि स्वैप करें तो इस हिसाब से भी पॉजिटिव है। बाकी कंपनी वाइज अगर देखा जाए कंपनी बड़ी स्ट्रांग है, रिसीवेबल नहीं पे वो करे इन्वेस्टमेंट, लेकिन मुझे लगता है कैपिटल गेन है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों में इसमें पोटेंशियल है। तो अगर आपके पास स्पेयर कैश है लाजमी इसमें थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करें। लास्ट वीक जब मैंने वीडियो बनाई तब भी इतने का ही था, कोई ज़्यादा फर्क नहीं था, लेकिन मैं समझता हूँ कि आप इसको रखना चाहिए। मार्केट अगर साइड पे तो ये तकरीबन ढाई तीन सौ पे जाना चाहिए। अगर मार्केट अगर लेट्स से सब बहत्तर से लेकर अस्सी नब्बे हज़ार तक पहुँच जाए, जो कि एक्सपेक्टेशन है, पहुँच भी सकती है ईयर एंड तक, तो मैं समझता हूँ कि तो दो ढाई सौ से ऊपर का होना चाहिए। आई थिंक दैट्स इट। ये मेरा व्यू है कंपनी के हवाले से। कोई क्वेश्चन हो, कोई कुछ हो लाजमी पूछा। और इस वक्त कोई भी पोजीशन ओपन करने के साथ साथ उस पर स्टॉप लॉस लगाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि वेरी हाई लेवल्स पे और हमेशा थोड़ा भी गेन हो इस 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 वक्त कभी थोड़ा भी गेन हो आप गेन प्रॉफिट बुक करके move to the next stock पे बोलते हैं स्विचिंग अप्रोच फॉलो करें ताकि आपको प्रॉफिट भी रिकॉग्नाइज होता रहे। ऐसा ना आपका पैसा फंसता रहे प्रॉफिट ना रिकॉग्नाइज हो। ये keep this in mind. I think that's it. जज़ाकल्लाह। कोई सवाल हो तो पूछें, इंशाल्लाह मैं रिप्लाई करूँगा। अस्सलाम वालेकुम।